शिक्षा मंत्री के घर ज्ञापन देने पहुँचे शिक्षकों के प्रति डोटासरा के रवैये पर अब शिक्षक सड़कों पर उतर आए हैं। jaipur में आक्रोशित शिक्षकों ने शिक्षा मंत्री का पुतला जलाकर विरोध जताया। शिक्षकों के प्रति रूखा व्यवहार अपनाने और नाथी का बाड़ा जैसे शब्दों का इस्तेमाल करना गोविंद सिंह डोटासरा पर अब भारी पड़ गया है। पूरे प्रदेश के शिक्षक अब शिक्षा मंत्री के खिलाफ अपनी आवाज उठाने को तैयार हो गए हैं। rajasthan शिक्षक एकीकृत महासंघ के बैनर तले jaipur में पहले सरकार के खिलाफ नारेबाजी की गई और उसके बाद शिक्षा मंत्री का पुतला जलाकर विरोध प्रदर्शन किया गया। आक्रोशित शिक्षक संघ ने शिक्षा मंत्री को बर्खास्त करने और मांग पूरी नहीं होने तक आंदोलन करने की चेतावनी दी है।
जो आज rajasthan कर्मचारी संयुक्त के बैनर तले जो शिक्षा मंत्री का पुतला दहन किया गया है, rajasthan एकीकृत शिक्षक महासंघ उसका पूर्ण समर्थन करता है। पिछले चार माह से मीडिया के संज्ञान में है जो लक्ष्मणगढ़ क्षेत्र विशेष को जो मंत्री द्वारा जो ट्रीटमेंट दिया जा रहा है उसके खिलाफ इस शहीद स्मारक पर धरना प्रदर्शन और मेरे द्वारा जो आठ दिन का आमरण अनशन भी किया गया, मुझे सस्पेंड करके निलंबित कर रखा है। मेरे खिलाफ मंत्री साहब ने एफ I R तक करा रखी है। हम इस जो शिक्षा मंत्री द्वारा जो शिक्षकों के साथ में बर्ताव किया गया है उसका कड़ी शब्दों में निंदा करते हैं और भाई साहब गजेंद्र जी के नेतृत्व में आने वाले पंद्रह तारीख को समस्त कर्मचारी जिसमें शिक्षक और अन्य संगठन साथ होकर मंत्री का पुतला दहन करेंगे और जब तक शिक्षा मंत्री को बर्खास्त नहीं कर दिया जाएगा जब तक हमारा आंदोलन निरंतर जारी रहेगा। हम मुख्यमंत्री साहब से पूछना चाहते हैं, ऐसी कौन सी मजबूरी है कि इतना विरोध होने के बाद में भी आपने उनको दो दो पद दे रखे हैं। शिक्षा मंत्री पद से उनकी बर्खास्तगी तुरंत की जाए। जब तक बर्खास्तगी नहीं होगी जब तक हमारा आंदोलन आग की तरह फैलेगा पूरे rajasthan में। हरपाल दादरवाल, प्रदेश अध्यक्ष, rajasthan एकीकृत शिक्षक महासंघ।
एक साथ हो गए हैं, क्या कहना चाहते हैं?
जो आज सरकार के नशे में चूर शिक्षा मंत्री डोटासरा जी है, पूर्व काल की बातें याद आ गई। एक राक्षस होता था मूर, एक राक्षस होता था महिषासुर। उन्होंने गुरु बृहस्पति का जिस तरीके से अपमान किया, वही चीज हमें जो प्रदेश के मंत्री हैं, एक पार्टी के अध्यक्ष हैं, उन्होंने जिस तरीके से कर्मचारियों को अपमान किया, ये नहीं सहा जाएगा। आज ये पहली चिंगारी है और इस चिंगारी को पूरे rajasthan में जब तक उनका इस्तीफा नहीं लिया जाता मंत्री के पद से, जब तक उनको बर्खास्त नहीं किया जाता, जब तक आंदोलन जारी रहेगा। मैं मंत्री महोदय से पूछना चाहता हूँ, क्या उन्होंने घर में सुविधाएँ नहीं ले रखी सरकार की तरफ से? क्या उनके बिजली पानी के बिल मुफ्त नहीं हो रहे सरकार की तरफ से? उन्होंने कह कैसे दिया अगर मेरे घर पे कैसे आए हो? घर पे सरकारी तंत्र क्यों लगा रखा है उन्होंने? क्यों सरकारी तंत्र को बुलाते अकेले जाए अकेले आए? वो राजा महाराजा नहीं है आज, आज एक जनप्रतिनिधि है। जनप्रतिनिधि को ये भाषा शोभा नहीं देती है।
मैं एक शिक्षक हूँ।
नाथी बाई का बाड़ा क्या है? जब नाथी बाई का आपने देखा होगा सोशल मीडिया में सबसे जो सेवा करने वाली होती है, और ये चुनाव के लिए जाते हैं, जब ये कह रहे हैं हमें अपॉइंटमेंट लो, जब चुनाव के लिए जाते हैं वोट मांगने के अपॉइंटमेंट लेके जाते हैं हमसे, ये भी बिना अपॉइंटमेंट के लिए जाते हैं। और मैं कह रहा हूँ जनता से और कर्मचारियों से, अगली बार कोई भी नेता वोट मांगने आए तो उससे ये जरूर पूछे कि अपॉइंटमेंट लिया कि नहीं लिया। इसलिए सारे rajasthan के कर्मचारियों में बहुत बड़ा आक्रोश है और इसी को लेके मैं माननीय मुख्यमंत्री जी से आग्रह करता हूं कि जितना जल्दी हो सके इनका इस्तीफा लें, इनको बर्खास्त करें और आने वाले समय में हमारा शीघ्र ही rajasthan के 15 तारीख को, आने वाली 15 तारीख को rajasthan के प्रत्येक जिले में शिक्षा मंत्री का पुतला दहन किया जाएगा, जिसमें हमारे जिलाध्यक्ष और जितने कर्मचारी हैं वो सब मिलके rajasthan के शिक्षा मंत्री का पुतला जलाएंगे।